तरती वर्ष संस्क्रित के ड्विती प्रश्न पत्र में आज हम महाकावियों के उद्भव, अर्थात उद्पत्ति और विकास का अध्यन कर रहे हैं महाकाविय का उद्भव हम सबसे पहले वेदिकाल के अंतरकर देख सकते हैं संसार के सबसे पहले लिखित गरंत रिगवेद के अंतरगत अनेक आख्यान सुक्त है जिसमें अनेक कथाएं हैं इसी प्रकार इंद्र, वरुण, विश्नु, आदी की जो प्रार्थनाएं हैं की गई है और नारासन से अर्थात वीर कथाओं से हमें महाकाविय के संकेत मिलते हैं इसके बाद वेदिक कालीन जो कथा, जो भाव, जो रचना थी उनका विकास धेज़ेरे महाकाविय के रूप में परिवर्थित हो गया सरवप्रतम हम रामायन और महाभारत में देखें तो वेदिक कालीन सुत्रों का इनमें विकास हुआ और बाद में कालीदास, अस्वगोस, भारवी आदिक रचनाओं में और अदिक विकास हुआ इस प्रकार महाकाविय का उद्भव मूलते रिगवीद एवं उसके बाद रामायन एवं महाभारत से माना जाता है क्योंकि रामायन और महाभारत एक उपजीवी अर्थात इनके अधार पर अनेक गरंतों की रचना किये गई हैं इसके बाद रामायन और महाभारत के बाद कालीदास एक प्रमुख कभी के रूप में आते हैं कालीदास की रचनाओं की प्रसिद्धी से उसके पूर्व के प्रमुख गरंत लोग भूल गए थे फिर भी कुछ गरंतों को इस परकार हम देख सकते हैं 450 इस्वी पूर्व पाणिनी ने एक गरंत लिखा जिससे पाताल विजय या जामबवती जय कहा जाता है इस गरंत में श्री कृष्ण का पाताल में जाकर जामबवती के विजय और विवा की कथा वर्णित है इसके पस्चात 350 इस्वी पूर्व में वर रुची ने स्वरगा रोहन नमक काव्य लिखा गुप्त कालीन समराट समोदुर गुप्त के गरंत कृष्ण चरितम में वर रुची का उलेख आता है इसी प्रकार पतंजली जो की 150 इस्वी पूर्व में हुए थे उन्होंने महा नंद काव्य लिखा था जिसमें नंद वन्स का वर्णन था इस परकार हम देखते हैं कि 450 इस्वी पूर्व से महा काव्यों की रचनाओं का उलेख मिलता है परन्तु वो अभी पराप्त नहीं हुई है क्योंकि बाद के काव्यों की प्रसिद्धी से उनकी लोगप्रिता कम हो गई और समय के परवा में वो विलुप्त हो गए इसके परशात हम महा कभी कालिदास को देखते हैं कालिदास का समय कुछ लोग इसवी पूर प्रतम सताब्दी तो कुछ लोग इसवी चोती सताब्दी मानते हैं कालिदास के जो काव्य थे वो बहुत सरल, सरीस, एवं उच्च कोटी के थे कालिदास के गरंतों में जो आदर्स स्थापित हुए वो बाद के कवियों ने अपनाए एवम कालिदास को प्रमुख कवी के रूप में माना जाता है कालिदास के अनुकरन पर ही बाद में भारवी, माग, स्रीहर्ज, आदीकवियों ने अपनी प्रसिद्ध रचनाएं लिखी इसके अतिरिक्त एक अन्यमत है कि इस्वी प्रतम सतापदी के आज़ पास हम अभीलेखों का अवलोकन करते हैं तो कुछ माकावियों की रचनाम मिलते हैं जैसे सक्षासक रुद्रदामन के गुजरात में स्थिद्ध गिरनार सीला लेख जो की एक सो पचास ईश्वी का है उसमें उच्च कोटी का लेख मिलता है इसका अर्थ हैं कि उस समय साहित्तिक सेली विक्सित हो चीकी थी इसी प्रकार सातवान सासक पुलुमावी के माराष्ट के नासिक सिलालेख में जो की प्राकरत भासा में है उसमें भी अलंकारिक सेली का वर्णन है इसी प्रकार समुद्र गुप्त के प्रियाग प्रसस्ती इलाबाद में स्थित है जहां पर उसके कवी हरी सेन ने जो समुद्र गुप्त के प्रसस्ती लिखी है उसमें भी उच्च कोटी की सेली है इससे यह पता चलता है कि उसमें महाकाविय पर्याप्त रूप से लोगप्री हो चुके थे इस प्रकार निश्कास रूप में महाकावियों का जो विकास या उद्भव है वो रिगवेद से प्राप्त होता है रिगवेद में आख्यान अनेक कताएं हैं इंद्र वरुन आदे के सुतियां है उनके कताओं और उनकी सेली से धीरे धीरे महाकावियों की रचना का मार्ग प्रसस्त हुआ रामयन एंव महाबारत जो की वीर महाकाविय है दार्मिंग महाकाविय है उसके आधार पर भी बाद में अनेक कवियों ने अपने रचनाएं लिखी इसके पश्चात कालिदास आते हैं एवं अस्वगोस आते हैं कालिदास को कुछ लोग चोती प्रतम सताब दी इस्वी सब्सकूर कोजाने वहीं अस्वगोस को जो की कनिष्क के सबसते अरथा उनका शमय प्रतम सताब्दी माना जाता है। प्रतम सताप्णी में असुगोस ने भुद्य चरितम एवं सोंदर नंद की रचनाय की थी इसेश प्रतम सताप्णी में महाकावियों की रचनाय थी इसका पूरु भी अनेक रचनाय थी जो हमने पड़ा था कि 450 इस्वी में 350 इस्वी में एवं 150 इस्वी पूरु भी कुछ महा काविय थे पर उनका अभी प्राप्त नहीं होते हैं तन्यवाद महा कावियों के विकास को हम सेली गत एवं रूप गत दो परकार से भी विवाचित कर सकते हैं पहला है रूप गत विकास अर्थात इसमें तीन चरण है वेदिक काल जिसमें सरल छोटे आख्यान एवं देवताओं के स्थुति है यह विक्सित काविय नहीं है इसमें कहीं कहीं थोड़ा थोड़ा काविय का अंस पाया जाता है इसमें भाव की पढ़धानता है दूसरा चरण है वीर महा काविय काल जिसमें व्यास एवं वालमिकी ने रामायन एवं महाबारत की रचनाय की इनमें भाव और आख्यान अर्थात कथा की पढ़धानता है अगला चरण है लोकिक महा काविय जिसमें कालिदास एवं उसके बाद के कवी जैसे भारवी माग स्रीयर्स आदी आते हैं जिनमें भाव की अपेक्सा कला तत्व अर्थात अलंकार चंद कठिन सब्द उच्च कल्पना आदी की पढ़धानता है सेली गत्विकास इस विकास में तीन चरण माने जाते हैं पहला है प्रसाद सेली जिसे सरल सेली कह सकते हैं रामायन महाबारत कालिदास असुगोस इन कवियों में सरलता पाई जाती है रचना को पढ़ते ही अर्थ ध्यान में आजाता है कविका मुख्य जोर भाव पर अधिक है दूसरी सेली है अलंकार अत्मक सेली अर्थात इस सेली में अलंकार मुख्य हैं उच्च कल्पना मुख्य हैं कविका उदिश्य उच्च सर पर ले जाना है भावों की अपेक्सा जोर रचना पर अधिक है इसमें भारवी का किरता जोर्णियम माग का सेसुपालवद स्री अर्ष का नैसधिये चरितम आधिकावी आते हैं अगली सेली है स्लेसात्मक स्लेली स्लेस का अर्थ है एक से अधिक भावों का कथन इसमें दो अर्थक अर्थात दो अर्थ वाले और त्रे अर्थक अर्थात तीन अर्थ वाले कावी है यदि भी ये संक्या में कम है दो अर्थक कावी में जैसे धननजय द्वारा लिकित द्वी संधान कावी है कवीराज द्वारा लिकित रागव पांडवी अर्थात रागव अर्थात राम और पांडवी अर्थात पांडव की कता एक ही रचना में राम और पांडव दोनों की कताएं साथ साथ चलती है त्रेर्थक कावि में तीन तीन अर्थों वाली रचनाएं हैं जैसे राज चूड़ा मनी दिक्षित द्वारा लिखित रागव यादव पांडवी है अर्थात राम कृष्ण एवं पांडवों की तीनों की कता एक ही पंक्ति से तीन तीन अर्थ निकल करके और एक ही कावि में तीन तीन काल की तीन तीन विक्तियों की कताएं लिखी गई है यह बहुत कठिन से लिए है इस प्रकार मा कवियों का हम उद्भव देखें तो हमें वेद से अर्थात रिगवेद से प्राप्त होता है जिसमें देवताओं की स्तूती कुछ आख्यान जिसे सर्मापणी समवाद यम्यमी समवाद इन से मिलता है इसके बाद रामाय ले महाभारत प्रसिद्ध माहकावी है इनके अधर पर बहुत कवियों ने बाद में अपनी रचनाएं लखी रामाय ले महा भारत के बाद पर्तम सताब्दी में हम अस्व गोश को देख सकते है कालिधास को पर्थम σतापदी इश्विपुरू अत्वा चतुर्थ सतापदी इश्वि का माना जाता है इसके पुष्चात भारवी माघ श्री Ahí Αrt clothes यह चति सतापदी से नवी सतापदी के मद्धी की रचनाएं है इस प्रकार संस्कित महा कावियों का विकास इसा पूर्व एकजार इस्वी से लेकर के पारंब हुआ था तन्यवाद